Blood clotting factor का कंसेप्ट आपके Neet syllabus point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इनमें टोटल तीन तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तरीका ये होता है कि आपको Clotting factor का नंबरिंग पूछ देंगे कि बताइए कि टेंथ नंबर का Clotting factor क्या होता है। दूसरा तरीका ये भी होता है कि कई बार इस तरह से क्वेश्चन बनता है कि बताइए कि इनमें से कौन सा मिनरल्स हैं जो कि Clotting factor में काम आते हैं, तो आपको आंसर देना होगा कि कैल्शियम जो है वो एक तरह का मिनरल्स हैं और वो Clotting factor में काम आते हैं, राइट। क्वेश्चन इस तरीके से भी बनता है कि इनमें से कौन से Clotting factor नहीं है, तो आपको अगर ये याद नहीं होगा ये तेरह जो हम आपको Clotting factor बताएंगे तो आप आंसर गलत करके आएंगे एग्जामिनेशन में। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि तेरह का तेरह कंसेप्ट आपको याद हो। या आपको लग रहा होगा कि ये तेरह है यार, इसको याद करना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन मैं आपको एक बहुत ही आसान सा ट्रिक बताऊंगा और उस ट्रिक से आपको ये पूरा का पूरा Clotting factor याद हो जाएगा। बने रहिए हमारे साथ, आप देख रहे हैं informal science. शुरू होने से पहले बस इस वीडियो को यार लाइक कर दो, ठीक है। तो देखिए Clotting factor जो है वो टोटल तेरह है, है ना। हम आपको नम, नाम बता रहे हैं आपको वन बाय वन, फिर ट्रिक बताते हैं। ये पहला जो है वो है आपका है fibrinogen. दूसरा नंबर का Clotting factor है prothrombin. थर्ड नंबर का Clotting factor है थ्रोम्बोप्लास्टिन। फोर्थ नंबर का Clotting factor है कैल्शियम। फिफ्थ नंबर का Clotting factor है labile. सिक्स है एक्सेलरीन। सेवेंथ है स्टेबल। एट है A H G, that means acute herpetic gingivostomatitis. उसके बाद है नाइन्थ नंबर का Christmas factor, टेंथ नंबर का है Stuart prower factor, इलेवेंथ पे है पीटीए जिसका कि फुल फॉर्म होता है plasma thromboplastin antecedent, twelfth number पे है हेगमन फैक्टर्स यहाँ पे, और थर्टीन नंबर पे है हमारा फिब्रिन स्टेबलाइजिंग फैक्टर। तो ये टोटल होते हैं थर्टींथ जो कि ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं, राइट। अब इसके ट्रिक पे आते हैं। ट्रिक देखिए बहुत आसान है, एक हल्का सा चुटकुला टाइप का हो जाएगा और उसको आप याद करेंगे और पूरा का पूरा Clotting factor आपको याद हो जाएगा। देखिए हमको ये जो आपको ब्लैक कलर से दिख रहा है, राइट, इसको आपको बस एक सीरियल वाइज याद कर लेना है। उसके बाद इसका जो इलेबरेटेड फॉर्म है वो तो याद हो ही जाएगा। देखिए एफ फोर यहाँ पे हम ट्रिक बता रहे हैं, एफ स्टैंड्स फॉर here Fazan, उसके बाद है पी, तो यहाँ पे है फाजान पहले। आप देखिएगा एक स्टेटमेंट बन जाएगा, एक लाइन बन जाएगा, उस लाइन को याद कर लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। टी स्टैंड्स फॉर तू, सी स्टैंड्स फॉर चल, एल स्टैंड्स फॉर ले आ ले, ए स्टैंड्स फॉर आ, ए स्टैंड्स फॉर समोसे, ए स्टैंड्स फॉर आज, सी स्टैंड्स फॉर चोरी से चोरी, S stand for से, पी स्टैंड फॉर फिर, एच स्टैंड फॉर होगा एंड एफ स्टैंड फॉर फायदा, राइट। तो इस जो रेड कलर से लिखी हुई लाइंस हैं उसको आप याद कर लें। देखिए, फैजान पहले तू चल, ले आ समोसे आज चोरी से, फिर होगा फायदा, राइट। आप इस स्टेटमेंट को याद कर लेंगे और उसका फर्स्ट लेटर जो है उस बेसिस पे आप इसको दो चार बार पढ़ लेंगे, उसके बाद आसानी से आपको तेरह का तेरह Clotting factor याद हो जाएगा और वो भी सीरियल वाइज हो जाएगा फ्रेंड्स, राइट। तो ये आपका Trick था Blood clotting factor को याद करने के लिए। और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि मैं Neet syllabus से रिलेटेड इसी तरह के शॉर्ट टॉपिक्स या फिर कोई ट्रिक्स जो कि याद करने में मुश्किल होते हैं और latest update आपके लिए लाते रहते हैं। Thank you.